Namaskar Doston, VVPAT को लेकर के VVPAT के मामले में आज बहुत बड़ी खबर सीधे supreme court से आ रही है। दोस्तों, VVPAT की पर्चियों और ईवीएम की वोटिंग की पर्चियों को 100% की क्रॉस चेकिंग को लेकर के आज supreme court में सुनवाई हुई है, जिसके बाद बहुत बड़ी-बड़ी बातें निकल करके आई हैं। तो आज supreme court में क्या कुछ हुआ, वकीलों के बीच, जजों के बीच क्या कुछ बातचीत हुई, क्या कुछ हुआ, ये सब कुछ जानने के लिए बिना देर किए सीधे भरत जी के पास चलेंगे। भरत जी, आज बहुत बड़ी सुनवाई हुई supreme court में VVPAT और ईवीएम की वोटिंग पर्चियों को लेकर के, क्या कुछ हुआ है supreme court में, सीधे बताइए।
जी धन्यवाद प्रज्ञा जी। बारी बारी से दर्शकों को पूरी जानकारी दी जाएगी कि supreme court के भीतर क्या-क्या हुआ, उसका अपडेट मेरे पास आ चुका है। मसला ये है कि जो ईवीएम है, ईवीएम से वोटों, वोटों का जो वेरिफिकेशन है वो VVPAT के जरिए करने के लिए, वो भी 100% वेरिफिकेशन क्रॉस चेकिंग करने को लेकर जो है supreme court से मांग की, मांग की गई थी कि आप मिलॉर्ड ये, ये आदेश दीजिए, या सुनवाई इस बात पर चल रही थी कि जो आप बटन दबा कर आते हैं ईवीएम की, उस बटन से, उस बटन दबाने के बाद पर्ची जो निकलती है वो पर्ची मिलनी चाहिए वोटर को।
हम्म।
इसके ऊपर सारी सुनवाई हो रही थी। तो VVPAT की पर्चियों की 100% वेरिफिकेशन को लेकर जो एक्टिविस्ट अरुण कुमार अग्रवाल हैं, उन्होंने 2023 में याचिका लगाई थी कि याचिका में ये भी कहा, ये कहा था कि वोटर्स को VVPAT की पर्ची फिजिकली वेरीफाइड करने का मौका दिया जाना चाहिए, वोटर्स को खुद बैलेट बॉक्स में पर्ची डालने की सुविधा मिलनी चाहिए।
हम्म।
इसमें चुन, इससे, इससे जो है वो चुनाव में गड़बड़ी की आशंका खत्म हो जाए, हो जाएगी।
हम्म।
ये याचिका लगाई गई थी। याचिकाकर्ता की ओर से एडवोकेट जो हैं वो प्रशांत भूषण हैं और गोपाल शरण गो, गोका, गोपाल शंकर नारायण हैं और संजय हेगड़े वो हैं। ये इतने बड़े-बड़े लोग जो है वो याचिकाकर्ता की तरफ से प्रज्ञा जी पैरवी कर रहे थे supreme court के भीतर। प्रशांत भूषण ने सबसे लैंडमार्क चीज, जो सबसे बड़ी बात कही, कही कि VVPAT की स्लिप को भी काउंट किया जाना चाहिए।
हम्म।
मिलॉर्ड जज साहब, VVPAT की स्लिप को भी काउंट किया जाना चाहिए। यानी आपने एक तरफ मशीन के वोट तो गिन लिए, बटन दबाया, मशीन के वोट कंप्यूटर में लगाया, आ गया सामने। लेकिन जब ये कहते हैं विपक्षी, विपक्ष के लोग या फिर जो भी लोग हैं जो जिनको संशय होता है, तो फिर VVPAT के भी वोट गिन लिए जाएं जो पर्ची दूसरे वाले बॉक्स में डाली गई उसको भी, तो उसको गिनने के लिए क्या किया जाना चाहिए?
हम्म।
सबसे पहले ये किया जाना चाहिए कि हर मशीन से VVPAT मशीन को जोड़ा जाना चाहिए, यानी जो जितनी बार भी बटन दबाया जाए पर्ची निकले, पर्ची को दूसरे बैलेट बॉक्स में डाला जाए। एक तरफ ईवीएम के आप वोट गिनिए, दूसरी तरफ पर्चियों के भी गिनिए। इससे ये हो जाएगा कि गड़बड़ी की आशंका पूरी तरीके से खत्म हो जाएगी। आदमी को मालूम चल जाएगा मशीन सही बता रही कि पर्ची सही बता रही। पर्ची जब पर्ची के वोट और ईवीएम के वोट मिलाए जाएंगे तब तो सारा कुछ मामला वो आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पर प्रशांत भूषण ने supreme court के भीतर प्रज्ञा जी क्या कहा, प्रशांत भूषण ने कहा कि VVPAT की स्लिप को भी काउंट किया जाना चाहिए।
हम्म हम्म।
प्रज्ञा जी, वोटर के हाथ में स्लिप दीजिए और इसे बैलेट बॉक्स में डाला जाए। जर्मनी में ऐसा ही होता है, ये प्रशांत भूषण ने भीतर कहा। इस पर जो केस की सुनवाई कर रहे थे जस्टिस दीपांकर दत्ता, जी हाँ, जस्टिस दीपांकर जी, जस्टिस दीपांकर दत्ता, उन्होंने कहा कि जर्मनी की जनसंख्या कितनी है भाई साहब ये बताइए।
हम्म। हम्म। संजीव संजीव खन्ना। ओके।
तो प्रशांत भूषण ने कहा कि पांच से छह करोड़, पा, पांच से छह करोड़, भारत में जो है पचास से साठ करोड़ लोग हैं जो वोट डाल डाल रहे हैं।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
तब जस्टिस खन्ना जो दूसरे जज हैं इस मस-, मसले में, उन्होंने कहा कि भारत में सत्तानबे करोड़ करोड़ रजिस्टर वोटर हैं, आप भूल गए होंगे, लेकिन हम इस बात को जानते हैं कि जब बैलेट पेपर से चुनाव होते थे तब क्या-क्या होता था।
हम्म।
अब ये मेन चीज निकली, लेकिन इसके अंदर कोर्ट में और क्या-क्या बातें हुई, ये तो मेन बात हुई।
हम्म।
कोर्ट में और देखिए प्रज्ञा जी, प्रशांत भूषण ने भीतर कोर्ट में कहा कि ईवीएम में चिप को प्रोग्राम किया जा सकता है, ईवीएम के भीतर जो है चिप को प्रोग्राम किया जा सकता है, मतलब उससे चिप को जो हैक किया जा सकता है।
देखिए भरत जी, कुल मिलाकर के अगर हम दर्शकों को ये समझाएं कि आज जो supreme court में सुनवाई हुई है वो महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि जो सवाल लगातार उठाए जा रहे थे कि ईवीएम के साथ छेड़खानी हो सकती है या फिर ईवीएम के साथ छेड़खानी किया जा सकता है, वो खोलकर प्रशांत भूषण ने आ, supreme court में जजों के सामने ये बात रखी और मैंने सुना कि उन्होंने कोई रिसर्च पेपर भी पढ़ा जिसके बाद सबूत भी दिए कि आप इस तरीके से छेड़खानी भी की जा सकती है।
जी, वही, वही, वही बता रहा हूं, वही, वही बता रहा हूं। जी। जी।
उसके बाद क्या हुआ, supreme court ने क्या कुछ कहा, जजेस ने क्या कहा?
जी, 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 जी। जी, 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 जी। देखिए आप, आप भीतर क्या है कि अब इसका जवाब चुनाव आयोग ने भी प्रज्ञा जी दिया था, लेकिन बड़ा हल्का जवाब चुनाव आयोग की तरफ से आया था कि लोग खड़े हो जाते हैं। चुनाव आयोग की ये भाषा थी कि लोग पता नहीं कहां-कहां से आ जाते हैं, एक कोई डब्बा लेकर घूम रहा है जो डब्बा दिखा दिखा कर बता रहा है।
हाँ। हम्म।
खैर सोशल मीडिया पर तमाम तरह के लोग घूम रहे हैं, चुनाव आयोग ने कहा था वो बात अलग करते हैं। कोर्ट रूम चलते हैं, कोर्ट रूम के अंदर प्रज्ञा जी चलते हैं, कोर्ट रूम के अंदर कोर्ट रूम में एडवोकेट प्रशांत भूषण ने जो है कहा, देखिए क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि ईवीएम चिप को प्रोग्राम किया जा सकता है, ज्यादातर यूरोपियन देश ईवीएम से बैलेट पेपर पर लौट आए हैं, ईवीएम को हैक किया जा सकता है।
हाँ, हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
इस पर जस्टिस संजीव खन्ना जो है प्रज्ञा जी, उन्होंने कहा कि वहां मत जाइए, प्रशांत भूषण पर कोई विवाद नहीं है।
हम्म। हम्म।
ये प्रशांत भूषण ने कहा कि इस पर कोई विवाद नहीं है, ये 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 फैक्ट है। supreme court supreme court ने प्रज्ञा जी कहा कि कानूनी जिरह तक ही सीमित रहिए और याद रखिए कि ये मुद्दा पहले लाना लाना चाहिए था, मतलब पहले मीन्स कि चुनाव अब जब सिर पर हैं तब उन्होंने कहा कि ये, ये मुद्दा जो है ये मुद्दा पहले लेकर आना चाहिए।
हम्म। हाँ।
और डिटेल में मैं खोल रहा हूं प्रज्ञा जी, एक सेकंड, एक सेकंड और दीजिएगा क्योंकि कुछ और डिटेल आई है, हमारे पीसीआर की तरफ से सूचित किया गया है, इसके आगे की भी कोर्ट में क्या-क्या हुआ है वो भी आपको जो है आपके मेल पर भेज दिया गया।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
बस एक, एक सेकंड दीजिएगा।
हम्म, हम्म,
आ, हाँ, supreme court ने ये बात कही। तो उसके बाद प्रशांत भूषण ने कहा कि अगर ईवीएम vvpat की गिनती और वोटर्स के टोटल नंबर में कोई अंतर हुआ तो इसे नजरअंदाज किया जाएगा। मतलब कोर्ट ने पूछा कि अगर नहीं हुई दिक्कत और सही वोट निकले तो उन्होंने कहा कि अगर अगर कोई अंतर नहीं हुआ तो फिर इसे नजरअंदाज किया जाएगा। supreme court ने कहा कि अपने पॉइंट्स लिखित में दीजिए।
हम्म।
फिर उसके बाद supreme court ने कहा कि आप क्या चाहते हैं? प्रशांत भूषण ने कहा कि हम पेपर बैलेट पर लौट सकते हैं। एक और ऑप्शन है कि वोटर्स को vvpat की स्लिप दे दी जाए, नहीं तो स्लिप मशीन में जाएगी और ये स्लिप वोटर को दी जा सकती है और इसे बैलेट बॉक्स में डाला जा सकता है। जो शुरुआत में हमने कहा कि स्लिप निकले वो अलग बैलेट बॉक्स में डाली जाए और वोट तो ईवीएम के भीतर जा ही जा रहा है। जस्टिस खन्ना ने कहा कि हम आपकी दलील समझ गए, आप क्या कहना चाहते हैं।
हम्म।
इसके बाद जो है वकील संजय हेगड़े वो भी थे, उन्होंने कहा कि ईवीएम में पड़े वोट्स का vvpat स्लिप के साथ मिलान किया जाना चाहिए, ये आवश्यक है। जस्टिस खन्ना ने कहा कि आप कह रहे हैं कि 60 करोड़ vvpat स्लिप्स की गिनती की जाए, यही कह, कहना चाहते हैं ना आप?
हम्म।
उनके शब्द मैं बता रहा हूं प्रज्ञा जी।
हम्म हम्म हम्म।
उन्होंने कहा कि आप कहना चाहते हैं कि 60 करोड़ vvpat स्लिप्स की गिनती की जाए, यही कहना चाहते हैं आप। वरिष्ठ वकील गोपाल शंकर नारायण जो हैं, उन्होंने कहा कि चुनाव आयोग कहता है कि vvpat स्लिप्स की गिनती करने में 12 दिन लग जाएंगे। प्रशांत भूषण ने एक रिसर्च पेपर पढ़ा जिसका जिक्र आप कर रही थी, जिसमें कहा गया कि ईवीएम के साथ छेड़खानी की जा सकती है।
जी।
उस रिसर्च पेपर में बताया पूरा, अभी अभी हम बताएंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो। बहुत सारे सोशल मीडिया पर वीडियो टहल रहे हैं, बहुत सारे देखे हैं लोगों ने, इससे पहले भी ईवीएम पर बहुत सारे वीडियोस हुए, उसमें वो देख सकते हैं।
हम्म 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 हम्म। जी।
फिर इसमें प्रशांत भूषण ने प्रज्ञा जी ये कहा कि ये लोग हर लोकसभा सीट में केवल पांच vvpat मशीन की गिनती करते हैं, जबकि यहां पर 500 मशीनें होती हैं। ये सिर्फ पांच फीसदी है और इसके सही इस, इसे सही नहीं ठहराया जा सकता है।
हम्म।
प्रशांत भूषण कह रहे हैं कि हर लोकसभा सीट पर सिर्फ पांच vvpat मशीनों की गिनती की जा सकती की जाती है, जबकि वहां 500 मशीनें होती हैं, उनकी भी गिनती कह रहे हैं नहीं की जाती है और केवल पांच फीसदी है तो उसकी भी क्यों नहीं की जा रही है। गोपाल शंकर राय जो वकील है, उन्होंने कहा कि याचिका इस बारे में नहीं है महोदय, जज साहब, योर ऑनर, याचिका कंफ्यूज कंफ्यूजन में हम नहीं डालना चाहते।
हम्म हम्म हम्म।
याचिका इस बारे में नहीं है कि ईवीएम में कोई गड़बड़ हो रही है, आप इससे निश्चिंत रहिए, हम ईवीएम पर सवाल नहीं उठा रहे हैं। ये वोटिंग के दौरान वोटर के भरोसे का सवाल है, हम ईवीएम पर सवाल नहीं उठा रहे। हम कह रहे हैं कि पर्ची भी निकले, वो पर्ची भी बैलेट बॉक्स में जाए और उसकी भी गिनती हो साथ में, जिससे इसमें जो है पारदर्शिता आ सके।
हम्म।
वो कहते हैं कि ये वोटिंग के दौरान वोटर के भरोसे के बारे भरोसे का सवाल है।
हम्म।
किसी दूर दराज इलाके में रहने वाले आदमी के बारे में सोचिए जो वोटिंग बूथ में संघर्ष करता है और स्लिप तभी दिखती है जब सात सेकंड के लिए लाइट ऑन होती है।
हम्म।
वोट डालने में यानी बैलेट पेपर से जो स्पर्श का एहसास था वो पूरी तरह से, मतलब छू कर वोट डालने में और पर्ची उसमें घुसाने में वो जो एहसास था वो पूरी तरीके से जा चुका है। जर्मनी की अदालत ने भी इस पॉइंट पर ध्यान दिया था, जर्मनी की अदालत को कोट किया। अभी जो है अभी पांच ईवीएम के वोट का ही vvpat की पर्चियों से मिलान होता है। और इस मामले में प्रज्ञा जी जो सुनवाई है वो सुनवाई, पिछली सुनवाई जो हुई थी वो एक अप्रैल को हुई थी और इससे बहुत लोगों को बहुत सारी उम्मीदें हैं। प्रज्ञा जी, बहुत सारे लोगों को बहुत सारी उम्मीदें हैं कि अगर इस मसले में को, कोई डिसीजन आ जाता है तो ईवीएम पर जो सैकड़ों सवाल, बेचारी ईवीएम बदनाम होती है, विपक्ष अगर कहीं जीत जाता है तो चुप रहता है, अगर अगर ईवीएम कहीं हार गए तो फिर उसके बाद ईवीएम ईवीएम होना शुरू हो जाता है।
अच्छा भरत जी, एक सबसे बड़ी चीज ये है कि जिस तरीके से चुनाव आयोग ये बात कह रहा है कि बारह दिन लग जाएंगे जी, तेरह दिन लग जाएंगे, इतने दिन लग जाएंगे, अरे बीस दिन लगे, चालीस दिन लगे, लेकिन कम से कम जनता जनार्दन को संतोष तो होगा, कम से कम आम लोगों में संतोष तो जाएगा कि ठीक है, जो सवाल आज राह चलता हर आदमी उठा रहा है, हर आदमी हमारे लोकतंत्र में इस तरह के सवाल उठा रहा है कि क्या ईवीएम हैक कर ली गई, क्या ईवीएम के साथ छेड़छाड़ कर ली गई, तमाम नेता आरोप लगाते हैं, तो कम से कम बिल्कुल आपने ठीक बात की, कम से कम ईवीएम की इज्जत बच जाएगी और हमारे लोकतांत्रिक देश में इस तरह के सवाल ही नहीं उठेंगे।
तो अब जी
तो इसमें क्या दिक्कत है अगर वाकई में इस तरह की चीजें की जाएं जिससे लोगों के जहन में जो सवाल है, नेताओं के दिमाग में जो सवाल आते हैं चुनाव हारने के बाद या फिर इस तरह के रिजल्ट्स के बाद, तो वो आने बंद हो जाएंगे। तो दस दिन लगे, पंद्रह दिन लगे या बीस दिन लगे, लोगों को तो कम से कम ये थोड़ी राहत होगी कि लोगों ने जो सवाल उठाए उनके हिसाब से भाई चुनाव आयोग ने फैसला लिया, या फिर ठीक है आप vvpat की हंड्रेड परसेंट क्रॉस वोटिंग की जाएगी। क्या दिक्कत क्या है इसमें?
जी प्रज्ञा जी, एक अपडेट और आई है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ, उस पर आऊंगा, अभी आऊंगा, उस आपके इस सवाल, इस मूल सवाल का जवाब मैं जरूर दूंगा।
हम्म। हाँ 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 हाँ।
लेकिन जस्टिस खन्ना और दीपांकर दत्ता की पीठ ने जो है सुनवाई करते हुए आगे कहा कि कोर्ट ने सुनवाई के दौरान जो है वो कहा कि दस फीसदी लोगों लोग भी आपत्ति जताएंगे तो पूरी प्रक्रिया रुक जाएगी।
जी जी जी। हाँ।
supreme court ने कहा कि वो अट्ठारह अप्रैल को उन याचिकाओं पर सुनवाई जारी रखेगा जिसमें voter verification paper audit trail यानी वीवी vvpat के साथ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को जोड़ने और उसके जरिए वोट डाल वोटों के रिकॉर्ड किए गए अनुसार रिकॉर्ड जो वोट किए जाएंगे उसके अनुसार गिनती की जानी चाहिए।
हम्म।
थोड़ी कोर्ट की भाषा है, थोड़ी कठिन है प्रज्ञा जी, जो जैसी आई है वैसी मैं पढ़ के आपको बता रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब ये है कि कोर्ट ने आज जो है वो अंतिम फैसला देते हुए ये कहा है कि इस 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 ये जो vvpat वाला मामला है जिसकी हंड्रेड परसेंट पर्चियों की वीवी वोटिंग मशीन से मिलान का जो मामला है, इस मामले को हम आगे भी सुनवाई करेंगे।
जी।
और उन्होंने कहा कि दस फीसदी लोग भी आपत्ति जताएंगे तो पूरी प्रक्रिया रुक जाएगी ये चुनाव की।
हम्म।
supreme court ने कहा कि 18 अप्रैल को उन याचिकाओं पर सुनवाई जारी रहेगी जिनमें voter verification paper audit trail यानी vvpat के साथ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें यानी ईवीएम में उनके द्वारा डाले गए वोटों को रिकॉर्ड किए गए अनुसार गिने जाने की मांग की गई है।
हम्म।
ये कोर्ट की भाषा हिंदी में ट्रांसलेट हुई है।
मैं पढ़ रहा हूँ।
हम्म।
कुल मिलाकर मसला यह है कि 18 अप्रैल को 18 अप्रैल को इसकी सुनवाई होगी।
भरत जी, मैं मैं ये समझना चाहूँगी। हम्म हम्म।
अब आगे मैं आपको बताता हूँ। अब जो है, अब बात आती है पारदर्शिता की, अब बात आती है सुचिता की, और अब बात आती है भरोसे की।
हाँ हाँ हाँ। जी जी। बिल्कुल।
तो भरोसा कैसे होता है? आप ये देखिए कि आप मंडी में, बाजार में, मार्केट में गर्मी होने लगी है, आप जाते हैं एक तरबूज खरीदते हैं, तरबूज वाले से आप तरबूज तब तक नहीं लेते हैं जब तक वो काट के नहीं दिखाता है कि भीतर लाल है कि नहीं।
हम्म हम्म। बड़ा अच्छा उदाहरण दिया भरत जी।
मेरी मेरी बात से जितने भी लोग अगर देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो सहमत होंगे।
हम्म। हम्म हम्म।
वो इत्मीनान करना चाहते हैं कि जो तरबूज, जो खरबूज हम लेकर जा रहे हैं वो कहीं कच्चा तो नहीं निकल जाएगा, जो हम लेकर जा रहे हैं कहीं खराब तो नहीं निकल जाएगा, जो हम लेकर जा रहे हैं कहीं उसमें कोई दिक्कत।
बिल्कुल सही बात। हम्म। हम्म।
तो जब लोकतंत्र का इतना बड़ा उत्सव है, दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश हम हैं, हमें इस बात पर गर्व है, हमें इस बात पर गर्व है कि हमारे यहाँ ऐसी ऐसी चुनाव आयोग जैसी संस्थाएं हैं जो पारदर्शिता से चुनाव कराने का जिम्मा लेती हैं। तो अगर कहीं पर संशय आ रहा है, ना तो सत्ता पक्ष की बात है ना तो विपक्ष की बात है, अगर ये संशय आ रहा है इस केस में ईवीएम से गड़बड़ी होती है, घपला होता है, इस बारे में सुनवाई नहीं है, ये आरोप नहीं लगाया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
ये केस ये है कि VVPAT की पर्चियों से ईवीएम में पड़े हुए वोटों का मिलान कर दिया जाए, जज साहब पर्चियों को गिना जाए और वोटिंग मशीन तो ईवीएम तो जैसे ही कंप्यूटर में तरवा लगाते हैं, प्लग घुसाते हैं, वैसे ही घड़घड़ा के वोट दिख जाता है कि भैया ईवीएम में इतना वोट है।
हम्म।
अब अगर किसी प्रत्याशी को यहाँ पर दिक्कत होती है कि भैया इतना तो नहीं है, हम हमको तो चार वोट मिले हैं, हमारे घर में भैया भौजी भौजाई ननन देवर सब मिला के जो है दस लोग हो ही रहे हैं, लेकिन हमको चार वोट मिल रहे हैं यहाँ से हमारे इस बूथ के ऊपर, तब तो ये गड़बड़ है, तो दिक्कत आ रही है इसमें, हम मान ही नहीं सकते।
हम्म। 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 हम्म।
तो उस उन कंडीशंस में प्रज्ञा जी वोटों की गिनती VVPAT के जरिए की जा सकती है। ये ऑप्शन तो है सुचिता के लिए, ये ऑप्शन तो है समन्वय बनाए रखने के लिए, पारदर्शिता के लिए।
हम्म। हम्म।
अब एक चीज और बताता हूं कि अभी जो निर्वाचन क्षेत्र हैं, पांच ईवीएम के वोटों का ही VVPAT की पर्चियों से मिलान होता है, सिर्फ पांच।
हम्म हम्म हम्म।
और इतनी जल्दबाजी क्यों है जी चुनाव में? इतनी जल्दबाजी तो किसी को नहीं, न किसी प्रत्याशी को होनी भी नहीं चाहिए। जिस प्रत्याशी का वोट बड़ा पारदर्शी तरीके से गिना जा रहा है, जिस प्रत्याशी का वोट उसके सामने दीदे खोल के, दीदे फाड़ के गिना जा रहा है, तो उसको को, कौन सी दिक्कत होने होने लगी? उसको तो कोई दिक्कत नहीं होगी। तो कहेगा भैया बिल्कुल साफ साफ गिनो, एक एक वोट गिनो, बताओ, एकदम दिखाओ, दूध का दूध पानी का पानी कराओ, जो सही होगा वही तो माना जाएगा भाई।
जी।
तो सिर्फ पांच सिर्फ 5 ईवीएम का vvpat की पर्चियों से मिलान होता है, बाकियों का नहीं होता है।
हम्म बिल्कुल। हम्म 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 हम्म।
याचिका में कहा गया कि चुनाव आयोग ने लगभग 24 लाख vvpat खरीदने के लिए 5000 करोड़ रुपए, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, सुनिएगा सुनिएगा। याचिका में कहा गया कि चुनाव आयोग ने लगभग 24 लाख vvpat खरीदने के लिए 5000 करोड़ रुपए खर्च किए हैं, लेकिन केवल केवल और केवल पूरे देश में केवल और केवल इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार बीस हजार vVPAT की पर्चियों का ही वोटों से वेरिफिकेशन कराया जाता है। बीस हजार vVPAT का पूरे पूरे देश में बीस हजार पर्चियों का मशीन के मशीन के भीतर जो वोट होते हैं उनसे मिलान जी उनसे उनसे मिलान कराया जाता है।
हम्म यानी मिलान कराया जाता है। हम्म। जो वोट है उनसे मिलान कराया हम्म कराया जाता है। हम्म।
ये कोर्ट के भीतर बताया गया। देखिए कोर्ट भी कोर्ट ने इनकार बिल्कुल नहीं किया कि नहीं नहीं बेकार मामला है, बोले जाओ खारिज डिसमिस, कुछ नहीं। कोर्ट ने कहा कि अगली सुनवाई 18 तारीख को करेंगे और और इन, इन ये जितने मामले आए हैं इन सब मामलों पर जो है वो मिलाकर 18 तारीख को चुनाव करेंगे। इससे पहले 18 तारीख को जो है सुनवाई करेंगे, हमने आपको बताया। अच्छा vvpat vvpat तो लोग ज्यादातर लोग जानते होंगे, वो समझाने की जरूरत तो है नहीं। vvpat बहुत सारे, क्योंकि बहुत लोग इसलिए भी नहीं जानते हैं कि बहुत सारी पोलिंग बूथ के ऊपर vvpat लगता भी नहीं है, बहुत सारी पोलिंग बूथ के ऊपर लगता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो मसला ये है कि vvpat वो मशीन होती है, एक ईवीएम में अलग से जुड़ी हुई मशीन होती है, जिसमें जब आप बटन दबाते हैं और पी की आवाज आती है, पी की आवाज के बाद दूसरी मशीन एक जो रखी होती है डिब्बा जैसा इतना बड़ा, उस मशीन के भीतर से एक लाइट जलती है और उसमें एक पर्ची निकलती हुई ऐसे दिखती है, आपने किसको वोट दिया वो उस पर्ची में जाता हुआ दिखाई देता है।
हम्म।
लेकिन वो पर्ची आ, किसी वोटर के हाथ नहीं लगती है, वो पर्ची उसी मशीन में उसी मशीन में ऐसे दिख के और अंदर घुस जाती है दोबारा से।
हम्म।
अब supreme court में मांग सिर्फ इतनी है प्रज्ञा जी कि वो पर्ची वोटर के हाथ में आए, वो पर्ची बाहर निकले, उसी शीशे के भीतर ना घुस जाए, वो पर्ची बाहर निकले, वोटर अपना हाथ से देखे और एक बैलेट बॉक्स दूसरा बना हो, हम विश्वगुरु वो डाल दे पर्ची, वो पर्ची डाल दे।
हम्म। हाँ। और वो पर्ची हम्म हाँ। हाँ उसमें वो पर्ची वोटर डाल हम्म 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 हम्म।
हम विश्वगुरु बनने जा रहे हैं, टॉप 3 जो है वो इकोनॉमी में होने जा रहे हैं, 5 ट्रिलियन इकोनॉमी होने जा रहे हैं, सब कुछ होने जा रहे हैं।
तो भरत जी ये तो बड़ी ये तो बड़ी अच्छी बात है ये तो बड़ी अच्छी बात है ये तो बड़ी अच्छी बात है हम्म।
तो इतना सा हाँ, ये अच्छी बात है। तो इत, इतना सा काम क्या चुनाव आयोग नहीं कर सकता? और जिस देश में 5 साल में चुनाव होते हैं प्रज्ञा जी, जिस देश में 7-7 चरणों में चुनाव हो रहे हैं प्रज्ञा जी, जिस देश में चुनाव कराने में कोई जल्दबाजी नहीं है, उस देश में वोट गिन लेने में इतनी जल्दबाजी क्यों है?
हम्म। बिल्कुल सही बात।
ये सवाल लोगों के गले से नीचे नहीं उतरता है। आप चुनाव, अगर आपको इतनी जल्दबाजी है,
और चुनाव आयोग का एक ही काम है भरत जी, चुनाव आयोग की ज़िम्मेदारी भी बस एक ही है, चुनाव कराना। और उसमें भी अगर आप ये कहें कि आप पारदर्शी तरीके से, उसमें भी अगर आप ये कहें कि इतना समय लग जाएगा तो ये तो फिर बात गले के नीचे से बिल्कुल नहीं जाती है।
हाँ, वो भी पारदर्शी तरीके। पारदर्शी तरीके से। जी।
अच्छा भरत जी, एक चीज और है जो अभी आपने हम्म जी हम्म
नहीं, गले के नीचे से इसलिए भी नहीं जाती है प्रज्ञा जी, कि जब आप 7-7 चरणों में चुनाव करा सकते हैं, 7 चरणों में चुनाव इसलिए करा सकते हैं क्योंकि जो बड़ी पार्टी है दुनिया की, वो पार्टी पूरे देश में चुनाव लड़ रही है, तो उस पार्टी को जो है कहते हैं कि वक्त दिया जाता है कि वो 7 चरणों में चुनाव, 8 चरणों में चुनाव, ताकि वो गेम सेट भी कर सके, बदल भी सके, ये सब आरोप विपक्ष के लोग लगाते हैं।
बिल्कुल सहमत है। हम्म।
7 चरणों में चुनाव करा सकते हैं अगर आप, अगर आपके पास इतना वक्त है कि डेढ़ डेढ़ महीना तक चुनाव भारत देश में चल सकता है और आप डेढ़ डेढ़ महीना तक माइक माला पर खड़े होकर यह इधर की उधर की चौका छक्का भाषण कर सकते हैं आप डेढ़ महीना, लेकिन आप 12 घंटे या 14 घंटे या 4 दिन जो भी कह रहे हैं, ये 4 दिन या 2 दिन आप गिनती को नहीं दे सकते हैं।
हम्म। हम्म।
जो सबसे ज्यादा पारदर्शी एक, एक तरीका जो बताया जा रहा है कि VVPAT की मशीनों से मिलान कर लिया जाए, तो क्या आप 4 दिन या 2 दिन 3 दिन वोट गिनने में नहीं लगा सकते हैं?
हम्म। हम्म।
चुनाव आप डेढ़ महीना करा सकते हैं, चलेगा, वो चलेगा, लेकिन आप वोट की गिनती करने में 4 दिन 3 दिन 2 दिन नहीं लगा सकते।
हम्म। हम्म।
और यहाँ ये भी यहाँ ये भी कहा जा रहा है कि अ, ऐसी सीटों पर जहाँ पर आपको संशय लग रहा है कि यहाँ गड़बड़ लग रहा है गुरु, गड़बड़ लग रहा है, तो चुट चटपट तुरंत हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, बोले गड़बड़ लग रहा है, चुनाव आयोग बोले गड़बड़ लग रहा है गुरु तुमको, बोले हाँ गड़बड़ लग रहा है, हमारे ननन तो, और और भौजाई और पतो का वोट है नहीं हमको दिख रहा, हमको हमारे घर में 10 वोट था और पूरा टोटल हमको मिला 4 वोट।
बिल्कुल वाजिब सवाल है। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे ऐसे केस हैं, ऐसे ऐसे केस हैं प्रज्ञा जी, घर का वोट नहीं आदमी को मिला, प्रत्याशी को नहीं मिला, गांव का नहीं मिला, गांव का नहीं मिला तो ना मिले, ना मिले, घर का, बीवी का, बच्चों का नहीं मिला, आदमी जो है ये बताता है, तो संशय दूर हो जाएगा ना।
बिल्कुल है, बिल्कुल है, बिल्कुल बिल्कुल है भरत जी। हम्म। हम्म। हम्म।
चुनाव आयोग कहे फलाने निकालो डब्बा जरा, गिनाओ जरा, अब वही पता चल जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
भाई पूरा ना भी गिनो तो जिस पोलिंग बूथ पर आरोप लग रहा है कि यहां मिलना चाहिए था, उसी पोलिंग बूथ का गिन दो, उसी पोलिंग बूथ का गिन दो भाई, उसी पोलिंग बूथ का आप गिन देंगे तो चुनाव आयोग पर जो लोग इतने आरोप लगाते हैं, चुनाव आयोग फिर ये काम करे, कहे जो आरोप लगाएगा मुंह काला करके गधे पे बिठा के टहलाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
अरे ईमानदारी पर आरोप लगा देना मजाक है क्या?
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
मजाक है? आप चुनाव आयोग को कह दें केचुआ, मजाक है? चुनाव आयोग को आप कुछ भी कहते रहे, मजाक है?
हम्म।
आप डब्बा लिए घूमते रहे, मजाक है?
अच्छा भरत जी, भरत जी एक चीज और है, भरत जी।
आप दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में, सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश में चुनाव आयोग को बेईमान कहते रहे, मजाक है क्या?
हम्म।
हम्म। भरत जी बिल्कुल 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 सहमत हूं मैं आपकी बात से, आपके तमाम सवाल सवालों से मैं बिल्कुल सहमत हूं, बिल्कुल वाजिब बात है।
चुनाव आयोग
लेकिन एक चीज जो आपने बताई कि supreme court में ये कहा गया है कि अगर 10% भी आपत्ति होती है तो इस पर और भी ज्यादा गौर किया जाएगा, इस पर और भी ज्यादा प्रकाश डाला जाएगा, वो क्या बात है, वो क्या supreme court में हुआ है, उसको मैं समझना चाहूंगी, उस बात के क्या मायने हैं और ये किस तरीके से पता चलेगा कि कितने प्रतिशत लोगों की आपत्ति है?
देखिए प्रज्ञा देखिए प्रज्ञा जी, इससे पहले हुआ क्या था कि इस केस में हुआ क्या था कि बहुत सारे लोगों के साइन किए हुए लेटर्स और जहां जहां आपत्ति का मतलब जो चुनाव आयोग ने कहा है कि अभी जो तीन राज्यों में चुनाव हुए थे और कहा जा रहा था मध्य प्रदेश राजस्थान में कांग्रेस जीत सकती है, छत्तीसगढ़ में जीत सकती है, इनमें एको में नहीं जीती।
हाँ जी। हाँ, हाँ, हम्म, हम्म, हाँ, हम्म,
जब एको में नहीं जीती तो फिर बहुत सारी आपत्तियां आई, वकीलों ने उन आपत्तियों को इकट्ठा किया और उन आपत्तियों को एक साथ संलग्न किया, चुनाव आयोग को भेजा, चुनाव आयोग ने कोई माकूल जवाब नहीं दिया तो उसके बाद supreme court पहुंचे।
हम्म, हम्म,
बहुत लोगों के साइन है उसमें, चुनाव आयोग की WEBSITE के ऊपर भी बहुत सारे लोगों ने आपत्तियां दर्ज की हैं जिनके ऊपर माकूल जवाब नहीं मिला।
हाँ,
तो ये वही उन्हीं आपत्तियों की बात जो है supreme court कर रहा है कि देश में जहां सत्तानबे करोड़ वोटर हैं और उनमें 20 परसेंट तीस परसेंट लोग अगर इस बात को कहने लग जाएंगे कि नहीं नहीं मामला गड़बड़ है गुरु, मामला गड़बड़ है गुरु, हम वो इधर दिए उधर दिख रहा, ये ईवीएम वीवीएम में भरोसा नहीं, तो जब लोगों को भरोसा किसी प्रक्रिया पर से उठ जाएगा, नहीं होगा, तो फिर सोचना पड़ेगा supreme court को भी।
हम्म, बिल्कुल,
supreme court इस देश में सर्वोच्च संस्था है, न्याय की सर्वोच्च संस्था है, तो supreme court ये वही बात कहने की कोशिश कर रहा था। प्रज्ञा जी, मुझे लगता है कि अगली debate के लिए पीसीआर इशारा कर रहा है अगली आ, अगली प्रोग्राम के लिए, अगर कुछ और बचा हो तो आप बताइए, वरना debate बंद करने के लिए।
हम्म, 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 हम्म। देखिए भरत जी, आ, अगर हम, क्योंकि हम देखिए लोगों से भी लगातार रूबरू होते रहते हैं, कनेक्ट होते रहते हैं, कमेंट्स भी मैं लगातार पढ़ रही हूँ लोगों की, इन कमेंट्स में, हाँ, इन कमेंट्स में भरत जी लगातार लोग यही कह रहे हैं कि होनी चाहिए।
जी हाँ, ये हाँ कमेंट्स में ये दिखा देते, पीसीआर जल्दी चालू करो। हाँ ये ये ये, ये देखिए पर, परविंद पर परविंदर संधू पूरी पर्ची पूरी पर्ची की गिनती होनी चाहिए कह रहे हैं।
हाँ, हम्म,
आ, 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 और और एक के बाद एक के बाद एक के बाद अगर हो तो निकालो।
हम्म। देखिए सुरेंद्र सिंह कह रहे हैं, भरत सर सही बोल रहे हैं, हंड्रेड परसेंट पर्चियों की गिनती होनी बहुत जरूरी है।
आप पारदर्शिता, हाँ पारदर्शिता के बारे में बोल रहे हैं कि पारदर्शिता होनी चाहिए। नीचे कमेंट आते जा रहे हैं और पांच परसेंट लोगों से वोट दिलवा कर प्रत्याशी, तो यहाँ पर देखिए जितने भी लोग हैं वो यही बात कह रहे हैं कि पांच परसेंट लोगों से वोट दिलवा कर प्रत्याशी का चुनाव इससे भी जल्दी हो सकता है, तो ये सही रहेगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
हालांकि बड़ा कटाक्ष कर रहे हैं ये। और
हम्म,
और ये जो है जिंदाबाद ईवीएम हटाओ मोहम्मद अनस ऐसी बात कर। प्रज्ञा जी, मुझे लगता है कि अब हमें इस चर्चा को यहीं पर वाइंड अप करना चाहिए। अगर कमेंट्स तो बहुत हैं, कमेंट्स तो देखिए बहुत हैं और बहुत सारे कमेंट एक के बाद एक के बाद बहुत तेजी से आते जा रहे हैं, लेकिन मसला यह है कि अगली debate में गेस्ट वेट कर रहे हैं और छह बजकर तीन मिनट हो चुका है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
हमें इस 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 debate को यहीं वाइंड अप करना पड़ेगा प्रज्ञा जी, और अगर आप इजाजत दें तो हम वाइंड अप करें क्योंकि संचालन आपके हाथ में है, और अगर आप इजाजत दें तो बटन दबाई जाए।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, देखिए अगली सुनवाई अगली सुनवाई अगली सुनवाई भरत जी कब होने वाली है? आपने कितनी तारीख बताई?
अठारह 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 जी जी।
18 तारीख। 18 तारीख को अगली सुनवाई है और उस पर हम बिल्कुल डिटेल में बात करेंगे, क्या कुछ हुआ कोर्ट रूम में वो सब कुछ हम फिर से जानेंगे। भरत जी हमारे साथ रहेंगे और भी तमाम गेस्ट भी हमारे साथ रहेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली चर्चा में। नमस्कार।